KB, vedic astrology का जो पिछला कोर्स किया उसमें करीब हजार लोगों ने कोर्स को कंप्लीट किया। उनका कहना यह है कि वो अपनी horoscope में अपनी पूरी लाइफ स्टोरी रीड कर पा रहे हैं। ये क्या सीक्रेट ट्रिक है कि केवल 12 दिनों में ये लोग अपनी पूरी की पूरी लाइफ स्टोरी एक न्यूज़पेपर की तरह पढ़ रहे हैं?
कोई ट्रिक नहीं है, मुझे लगता है कि एक छोटा सा लॉजिक है। लॉजिक क्या है कि हमने उनको कंपोनेंट्स दे दिए, प्लैनेट्स, साइंस और हाउसेस, जिसे हम हमारे यहाँ पर बॉक्सेस कहते हैं। तो कंपोनेंट्स जो हैं ये तीन कंपोनेंट हो गए। एक तो है प्लैनेट्स, नाइन प्लैनेट्स, ट्वेल्व साइंस और फिर उसके बाद ट्वेल्व कॉन्टेक्स्ट्स ऑफ लाइफ। तो अगर आप इन तीन कंपोनेंट को स्पेसिफिक कीवर्ड्स दे दें और फिर उनको कनेक्ट करना सिखा दें तो एक सेंटेंसेस फॉर्म होने लगते हैं। तो वास्तव में जब हम डे वन ये एक्सरसाइज करवाते हैं कि फॉर्म एस्ट्रो सेंटेंसेस, तो लोगों को यकीन ही नहीं आता जब वो एक प्लेनेट के पर्टिकुलर कीवर्ड्स को साइंस के साथ रिलेट करके अपने एक स्पेसिफिक लाइफ कॉन्टेक्स्ट में देखना शुरू करते हैं, दे गेट अमेज्ड कि ये, ये इतना एक्यूरेट कैसे हो सकता है। और फिर देखिए ना, अपने इंग्लिश में 26 लेटर्स हैं, तो astrology में आप समझ लीजिए कि 12 प्लस 12 24 और 9 33 लेटर्स हैं, जैसे हमारी संस्कृत में है या हिंदी भाषा में है। तो उन लेटर्स को जब हम एक पर्टिकुलर ऑर्डर में लगाना सिखा देते हैं तो उसका जो मीनिंग है उसके लिए वो बड़ा अमेजिंग है। तो it's not the trick, it's a logic. क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि जो हमारी सनातन परंपरा है, जो हमारा सनातनी रहन सहन है, उसमें ज्योतिष नियति है, जो होनी है, जो हैपनिंग्स हैं, उनको रीड करने के लिए हमारे ऋषि मुनियों ने हजारों बरस ऑब्जर्वेशन की, and and they correlated with the you know position of planets and life happenings on planet. और उसका एक प्रोफाउंड लॉजिक है, क्योंकि जो प्लैनेट्स का मूवमेंट है ना, वो तो मैथमेटिकल इक्वेशन से गवर्न हो रहा है। तो अगर आप उस लॉजिक को एक प्रॉपर मीनिंग दे दें और फिर उस कॉन्टेक्स्ट में वो मीनिंग ड्राइव करना किसी को भी सिखा दें, तो वो बड़े अच्छे से सेंटेंसेस बना लेता है। फिर वो सेंटेंसेस बनाते बनाते जब थोड़ा और अभ्यास हो जाता है तो वो रीड करने लगता है कि अरे मेरे लाइफ कॉन्टेक्स्ट में तो ये हो रहा है, ये पैटर्न है। इस वजह से वो अपनी जन्मपत्री को अखबार के जैसे पढ़ पाते हैं और उसमें देख पाते हैं कि जो हैपनिंग्स हुई न्यूज़ के जैसे, कि इस कॉन्टेक्स्ट में ये हो रहा है, इस लोकेशन पे ये हो रहा है। तो प्रैक्टिस तो है, पर हो जाता है दस बारह दिन में।
वाह, एक सवाल है जो इसी से आता है कि भी के कोई भी अपनी सीक्रेट्स शेयर नहीं करता।
हम्म।
आपका ये एजेंडा क्या है कि आपने अपनी vedic astrology की मास्टरी, रिसर्च और जो आपके मास्टर स्ट्रोक्स हैं वो आप क्यों शेयर कर रहे हैं सारे स्टूडेंट्स के साथ?
फैलेगा नहीं उसके बिना, क्योंकि भारत में एक अजीब सी समस्या है। हम लोग विश्व गुरु जो हैं, तो यहाँ पर जिसको ज्ञान की ललक है वो नया पहिया खोजना शुरू कर देता है। और मैं आने वाली पीढ़ी को ये कहना चाहता हूँ कि जो पहिए खोजे हुए हैं, जो इंजन ऑलरेडी बने हुए हैं, उस पर चेसी लगाओ और कार बनाओ। तो अगर मेरे जैसे, मैं तो एस्ट्रोलॉजर हूँ भी नहीं, मैं तो ऑब्जर्वर हूँ, तो मैंने ऑब्जर्व किया, डॉक्यूमेंटेशन करी और जो वेल रिलेटेबल इक्वेशंस हैं उनको मैं शेयर कर रहा हूँ। अगर यंग जनरेशन को हम तुरंत ये नहीं दिखाएंगे कि it is a relatable subject, it's all about relating properly, अगर हम वो नहीं देंगे तो नई जनरेशन का इसमें इंटरेस्ट कैसे होगा? और फिर मैं साथ ले जाके भी क्या करूंगा इस चीज को? मेरे से आगे का काम होना चाहिए। तो जितना काम मैंने किया, जितनी रिसर्च मैंने की, और ओवर द ईयर्स अगर आप अपने उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को प्रैक्टिस करते हो और वो वैलिड है, वो बार-बार काम कर रहे हैं, तो उन्हें आप लोग मास्टर स्ट्रोक्स कह देते हो। और ये मैं मानता हूं कि किसी भी फील्ड में कोई भी व्यक्ति अगर काम कर रहा होता है तो उसके कुछ पेट स्ट्रोक्स डेवलप हो जाते हैं, माने वो उसका एक स्टाइल डेवलप हो जाता है। तो ज्योतिष में रिसर्च करते हुए, ज्योतिष में ऑब्जर्व करते हुए मुझे कुछ ऐसे समीकरण दिखाई दे गए और उनको मैंने बार-बार प्रयोग किया। तो बजाय बहुत ही थ्योरेटिकल जाने के, मैंने वो जो मास्टर स्ट्रोक्स हैं, जो फॉर्मूलाज हैं, वो मैंने सोचा कि यंग जनरेशन के साथ हमें शेयर करने चाहिए, तो उससे वो फास्टेस्ट रिलेट कर पाएं।
और उनकी रुचि जगे कि हमारी जो वैदिक धरोहर है, जो हमारी संस्कृति का अभिन्न अंग है, ये ज्योतिषीय गणनाएं। मैं पढ़ रहा था, मनु शर्मा जी एक बहुत ही बड़े ऑथर हुए हैं, उन्होंने कई बरस भगवान कृष्ण की जितनी भी बातें महाभारत में थी, श्रीमद् भागवत में थी, उनको सारे को कंसोलिडेट करके भगवान कृष्ण की आत्मकथा लिखी। तो जब मैं उसे पढ़ रहा था तो मैंने देखा कि उस युग में भी ज्योतिषीय गणनाओं की बात हो रही है और भगवान स्वयं उसको नकार नहीं रहे। वो कह रहे हैं कि ज्योतिष तो नियति के जो कार्यक्रम हैं, जो प्रोग्राम्स हैं, उनको डिकोड करने का एक तरीका है और वो एक्सेप्ट करते हैं। तो जब भगवान स्वयं एक्सेप्ट कर रहे हैं तो वो बात हमारे बच्चों तक, हमारी जनरेशन्स तक बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी यू नो क्लैडिंग के या उसको अननेसेसरली मिस्टिफाई करके जो एक धुंध बना दी है, उसकी बजाय हम उनको बताएं कि बेटा ये रिलेटेबल है, ये पैटर्न्स हैं। आज की जनरेशन बड़ा अच्छे से समझती है क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई, मशीन लर्निंग आ गई, तो उसमें दिखाई देता है कि भाई पैटर्न रिकग्निशन का मामला है सारा। तो रियल इंटेलिजेंस भी तो पैटर्न रिकग्निशन ही है। वो पैटर्न्स अगर आप अपने horoscope में देख सकें और फिर देख सकें कि ये कैसे रिपीटेडली आपकी लाइफ को गवर्न कर रहे हैं, तो हमारे बच्चों को डिसीजन मेकिंग बड़ी आसान हो जाएगी। तो मैं, मेरी ये आतुरता है कि मैं जो मैंने देखा, जितना देखा और सही पाया, वो मैं शेयर कर लूं।
KB जो अपने पार्टिसिपेंट के ग्रुप्स थे उनमें मैंने पाया कि कई लोग astrology में डॉक्टरेट्स हैं उनके पास, बहुत वेल एस्टैब्लिश्ड प्रैक्टिशनर्स हैं astrology के, वो भी कोर्स में आए और उनके रिव्यूज कहते हैं कि उन्होंने ये कुछ शॉर्टकट्स हैं जो कभी रियलाइज ही नहीं करे।
हम्म हम्म
और KB आपने अभी अभी कहा कि आप एक एस्ट्रोलॉजर नहीं हैं, then how come you developed such a simple tool और, और सच अ ब्यूटीफुल टूल के एक लेमैन भी अपना horoscope रीड कर पाए?
मैं क्यों कहता हूं कि मेरा विषय ज्योतिष नहीं है? क्योंकि मेरा विषय वास्तुशास्त्र है। मैंने पूरा जीवन वास्तुशास्त्र के अराउंड ही काम किया और जो हमारे वास्तविक ग्रंथ हैं वो हमें बताते हैं कि वास्तुशास्त्र वास्तव में एस्ट्रो आर्कियोनॉमी है। ये ज्योतिष या हम कहें ग्रहों की स्थितियों के आधार पर बिल्डिंग की अलाइनमेंट कैसे की जाए, ये उसका विषय है जो कि हम टेंपल आर्किटेक्चर में यूज़ करते हैं कि जब दिन और रात बराबर होते हैं तो उस दिन कौन सा नक्षत्र होता है, उस नक्षत्र का देवता कौन सा है, तो कितनी अलाइनमेंट पर हमें मूर्ति की स्थापना करनी है जिससे वो जागृत हो जाती है। एक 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 सब्जेक्ट है वास्तु में, एक पार्ट है जिसमें मूर्ति को जो जागृत होना कहते हैं कि आप वहाँ जाओ तो it becomes a kind of hotspot for you and where where you connect with the universal force. ऐसा हमारे यहाँ का सिस्टम है जो आज तक बना रहा है। सो, मेरा वास्तव में रिसर्च वर्क एस्ट्रोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में वहाँ पर है। मेरी जो मेरी जो रियल रिसर्च है वो वहाँ पर है। पर अब तीस बरस मैंने इस पे काम किया, अट्ठाईस बरस प्रोफेशनल प्रैक्टिस करी, तो जो लोग भी मेरे पास आते, पत्री देखो जी, अच्छा मैंने कभी इसको इतना सीरियसली नहीं लिया, माने कि मैं बहुत, आप कह सकते हो कि non believer kind of person in astrology, बचपन से तो माँ बाप को भी कहना कि अरे क्या रखा है, पर धीरे धीरे मेरी इनिशिएशन हुई गुरुकुल में जाकर, परम श्रद्धेय गुरुदेव चुलेट शास्त्री जी से इनिशिएशन हुई, और फिर धीरे धीरे पैरेलल डेवलप करते चले गए, ऑब्जर्व करता चला गया कि अरे हाँ ऐसा तो है। और एक शुरू से आदत थी डॉक्यूमेंटेशन की, तो वो पैटर्न रिकग्नाइज होने शुरू हो गए। तो मैंने देखा कि अरे इट वर्क्स, है इसमें कुछ, it's it's not a superstition और it's not just a matter of faith, rather is it has a profound you know interlinking कि वो जो यूनिवर्सल फोर्सेस हैं, जो फ्लक्स है, and we are we are always into a varied flux of universal energy, we can decode that. मेरा एंगल वो था, तो जो horoscope आ रहे थे उसको मैं लिखता चला गया कि ये आदमी ये काम करता है, ये ये काम करता है, उसका हम डेटा एनालिटिक्स करते चले गए ओवर द ईयर्स। ये पैरेलल चल रहा था, इस पे कोई बहुत सीरियस थॉट नहीं था। तो किसी को horoscope देख के कि अच्छा भाई तेरे को ये काम सूट करेगा तू यही कर, तेरा ये काम सूटेबल नहीं है, तो एक वो होना शुरू हो गया कि अच्छा उनको मेरे को ही horoscope दिखाना है। को क्लाइंट थे, उनका विश्वास भी था, उन्होंने रिजल्ट देखे थे, तो एक वो जो पैटर्न्स मैंने रिकग्नाइज कर लिए। अब ये पैटर्न रिकग्निशन हमारे यहाँ पर एक दर्शन शास्त्र है जिसे सांख्य दर्शन कहते हैं। सांख्य का लिटरली मीनिंग है कैटेगराइजिंग, वर्गीकरण।
तो जैसे हम कहते हैं कि ये योगी हैं, जो योग को मानने वाले हैं वो योगी हैं, जो वेदांत को मानने वाले हैं वो वेदांती हैं, फिर मीमांसक हैं जो मीमांसा को मानते हैं। तो ऐसे करके हमारे यहाँ छह दर्शन हैं। तो मैं मूल रूप से सांख्यिकी हूँ। जैसे हम कहते हैं ना ये योगी है, तो मैं सांख्य दर्शन वाला हूँ, मैं सांख्य ही हूँ या सांख्यिकी हूँ। तो सांख्यिकी क्या करता है, उसको हर चीज को कैटेगराइज करना है। और ये आपके बेसिक इंस्टिंक्ट्स क्या हैं ये गुरुकुल में पता चलते हैं। गुरुकुल में आपको बताते हैं कि भाई तुम तो सांख्य वाले हो, तुम्हारा जो टोटल फ्रेमवर्क है वो इस प्रकार का है कि तुम अगर ऐसे चलोगे तो तुम्हें स्पष्टता होगी। श्रीमद् भगवद गीता में भी भगवान कहते हैं कि योगी वहीं पहुंचता है जहां पर सांख्यिकी पहुंचा है, ऐसा श्रीमद् भगवद गीता में भी उल्लेख आता है। तो जो आपने कहा कि मैंने कैसे कर लिया, so I was categorizing each and everything like people, planets, people like their behaviour, their attitude into nine segments कि it matches with the traits of Jupiter, it's matching with the traits of Mars, it's matching with the traits of Sun. और वो मेरी ऑब्जर्वेशन जो थी हॉरोस्कोप्स में, ये बिल्कुल फिट बैठ रहा है। अगर ये प्लेनेट यहाँ से ऐसा कर रहा है तो इस व्यक्ति की जो सोच है, इसकी जो सिलेक्शंस हैं, इसकी जो चॉइसेस हैं, इसका जो बिहेवियर है, इट मैचेस। तो वो कैटेगराइज होती चली गई चीज़ें। And because I was getting lot of exposure regarding environments, so world में जितनी भी चीज़ें हैं मैंने उनको बारह में कैटेगराइज कर दिया, which is they are the signs कि ये साइन हो किसी के horoscope में तो वो ऐसा एनवायरनमेंट पसंद करता है। फॉर एग्जाम्पल मेरा एरीज साइन है, तो एरीज वाला जो होता है वो इम्पल्सिव होता है, उसको हर वक्त रिजॉल्व देने की पड़ी रहती है। तो बहुत बार कोई दोस्त मेरे से बात भी करता है, मैं कहता हूँ मुद्दा बता क्या है, एजेंडा क्या है, सोल्यूशन क्या चाहिए, like it starts from within कि भाई मुद्दे की बात करना क्या है। तो बहुत बार आ, मुझे एक दोस्त ने बल्कि शेयर भी कहा कि जब पूछते हैं उनका हाल तो वो कहते हैं कि मुद्दा क्या है, शायद गालिब का शेर है, पर वो ट्रेट है। तो ये ट्रेट इतने फिक्स्ड हैं, ये एक तरीके का मेंटल सॉफ्टवेयर है, मेंटली के भी उस एनवायरनमेंट में है स्पॉन्टेनियस रिजॉल्व। और जो ये एरीज वाले होते हैं ना, उनको इमरजेंसी पड़ी रहती है। इमरजेंसी का अर्थ है अगर नहीं भी होगी ना तो भी वो इमरजेंसी बना देंगे कि बस ये तुरंत चाहिए, ये तुरंत चाहिए। So twelve traits are there. और मैंने आ, मैंने देखा कि जो कार्ल गुस्ताव जंग, जो एक स्विस साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने भी ये ट्वेल्व साइंस के बेस पर साइकोलॉजी के ट्वेल्व कैटेगराइजेशन की लोगों की। So that was quite interesting. तो ये सारी रिसर्च और ऑब्जर्वेशन से जो एक्यूमुलेट होता चला गया उसको सिंप्लीफाई कर दिया कि भाई ये बारह प्रकार के एनवायरनमेंट होते हैं। अब जो एरीज वाला है उसको हमेशा जहाँ एक्शन होगा उसको वही चीज़ अच्छी लगेगी। तो अगर मैं ऑफिस भी जाता था जब, तो मुझे लगता कि सब स्लो स्लो बैठे हैं, तो एक्शन क्यों नहीं हो रहा, मतलब कुछ नहीं हो रहा, क्या नहीं हो रहा, भाई नहीं ऐसे ही होता है। तो अपने अपने ट्रेट्स हैं and astrology gives you so profound insights. ये सोचकर मैंने कि इसको सिंप्लीफाई कर दें, कैटेगराइज कर दें और इतना सिंपल कर दें कि तुरंत किसी को दिखा सकें, वो रिलेट कर सके अपने आसपास के वातावरण में लोगों को। Then then you know it gives you a thrill, क्योंकि आपको पता है आपने horoscope सामने रखा और आपको सॉफ्टवेयर पता है भाई ये ऐसा ही है। अब KB से कोई कहे कि बुरा मान गया कि यार बात ही नहीं करता, ये कहता है भाई मुद्दे की बात बता क्या है, तो वो ओके हो जाते हैं कि ये ऐसा ही है। अब इससे हम कल्पना करें कि ये लेट्स से कि एक जो दूसरी राशि है, सेकंड साइन है, so they are more methodological, they are more you know persistent in their work, but they are slow. तो एरीज और टॉरस वाला जो है उसको लगेगा स्लो है, वो कहेगा ये आग लगा देता है। So the kind of you know they are living their own environments. इसको मैंने कहा कि भाई ये जानकारी होनी ज़रूरी है, इससे बहुत सारी प्रोडक्टिविटी बेटर की जा सकती है, रिलेशनशिप बेटर किए जा सकते हैं। So it's quite interesting.
Wow, I am sure Ghalib ने जो शेर लिखा था वो जरूर एरीज लगना वाले के लिए लिखा होगा।
शायद कोई हो सकता है, मतलब गालिब का जुड़ाव यहाँ हो कहीं, अब शायर था तो भाई अब उसका मन करता होगा कि अच्छे से बात करें, और वो पलट के कहता या कहती होगी कि भाई मुद्दे की बात बता क्या है, तो उस पर गालिब ने शेर कह दिया होगा।